सो गाइज आज हम बात करेंगे बजाज की Pulsar R S two hundred B S six two thousand twenty two model के बारे में। 2022 मॉडल आप इसे कह सकते हैं और इसे कंप्लीटली रीडिजाइन करके मार्केट में लॉन्च किया गया है। पल्सर सीरीज की ये काफी स्पोर्टी बाइक में से एक है, यूथ के बीच में काफी ज्यादा फेमस है और आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम आपको डिटेल में देंगे कि इसमें क्या नई चीजें आपको देखने को मिलती हैं, क्या नए स्पेसिफिकेशन ऐड किए गए हैं और अब आपको इसकी On Road Price कितने रुपए देखने को मिलने वाली है। तो ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो के साथ पूरा अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आमोद कुमार और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल Rider AKB। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, मेहनत अच्छी लगे तो अपनी तरफ से लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो स्क्रीन पे आपके सामने है completely redesign 2022 model Bajaj Pulsar R S two hundred B S six और यहाँ मेरे हाथ में आप इसकी चाबी देख पा रहे होंगे और आज की इस वीडियो में हम इसका करेंगे review और जानेंगे इसके बारे में पूरा डिटेल से, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। और सबसे पहले हम बात करेंगे इसके प्राइस की, जो कि आप सभी का पहला सवाल होता है, तो गौर से सुनिएगा। करंट में जो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है वो आपको one lakh seventy thousand seven hundred seventy one rupees, एक लाख सत्तर हजार सात सौ इकहत्तर रुपए देखने को मिलेगी ex showroom price Prayagraj Uttar Pradesh की। जो इसकी कंप्लीट On Road Price बनेगी वो आपको two lakh three thousand to two lakh five thousand rupees, यानी दो लाख तीन हजार से दो लाख पांच हजार रुपए के बीच में इसकी कंप्लीट On Road Price देखने को मिल जाएगी प्रयागराज उत्तर प्रदेश में। तो ये थी इसके प्राइस की बात। चलिए अब हम बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। तो सबसे पहले हम आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखाते हैं। तो यहाँ पे आपको जो इसका मीटर कंसोल मिलता है, सेमी डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है, वही पुराने अंदाज में, जहाँ पे टैकोमीटर आपको एनालॉग देखने को मिलता है। छोटा सा डिजिटल सेटअप प्रोवाइड किया गया है जिसमें आपको odometer, trip meter, low fuel indicator, gear shifting indicator, watch, ये सारी चीजें आपको डिजिटल देखने को मिल जाती हैं। मीटर कंसोल का डिजाइन है वो आपको काफी स्पोर्टी देखने को मिलता है। राइट साइड आपको डिजिटल कंसोल प्रोवाइड किया जाता है, लेफ्ट साइड आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं जिसमें आपको neutral indicator, battery indicator, engine malfunction light, side stand indicator, battery volt indicator, साथ ही साथ बजाज का लोगो भी देखने को मिल जाता है, एबीएस इंडिकेटर भी मिल जाता है। और नीचे के साइड में आपको दो बटन भी प्रोवाइड किए गए हैं जिससे कि आप अपने मीटर कंसोल में ट्रिप मीटर को सेट कर पाते हैं। तो मीटर कंसोल आपको सेमी डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है। स्विचिंग क्वालिटी की बात करें तो लेफ्ट हैंडल बार पे आपको low beam, high beam, passing switch के साथ साइड इंडिकेटर स्विच और हॉर्न स्विच देखने को मिलता है और ये बैक लाइट स्विचेस हैं तो इसमें आपको रोशनी जलती देखने को मिलेगी। राइट हैंडल बार पे आपको इंजन किल स्विच के साथ पावर सेल्फ स्टार्ट स्विच देखने को मिल जाता है। क्लिप ऑन हैंडल बार इसमें आपको देखने को मिलता है, तो राइडिंग का जो पोस्चर है वो आपको काफी बेहतर देखने को मिलता है, काफी कंफर्टेबल मिलता है। वहीं फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो फ्रंट से इसका लुक आपको काफी ज्यादा बेहतर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको डुअल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाता है, तो विजिबिलिटी को लेकर इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। ऊपर आपको आईब्रो शेप में एलईडी डीआरएल लाइट भी देखने को मिल जाते हैं जो कि इसके लुक को और भी ज्यादा इनहेंस करते हैं। फ्रंट से इसका लुक आपको रोबोटिक लुक देखने को मिलता है, काफी खूबसूरत लगता है। और ऊपर आपको एक व्हाइट कलर का विंडशील्ड देखने को मिल जाता है जो कि रेसिंग करते टाइम आपको काफी हेल्प प्रोवाइड करते हैं। जो इसके मिरर है वो आपको काफी स्टाइलिश लुक में देखने को मिलते हैं, काफी खूबसूरत लगता है। और फ्रंट ब्रेक की बात करें तो फ्रंट में आपको 300 हंड्रेड एम एम का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है, काफी बड़ी डिस्क की साइज रखी गई और इसमें आपको एबीएस का सपोर्ट मिल जाता है, डुअल चैनल एबीएस का सपोर्ट मिलता है, तो ब्रेकिंग को लेकर नो डाउट इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। साइड में आपको साइड रिफ्लेक्टर भी देखने को मिलता है और फेंडर पे आपको एबीएस की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है जो कि स्टिकरिंग में रखी गई है। और फ्रंट टायर की बात करें तो फ्रंट में आपको हंड्रेड बाई एटी का सेवनटीन इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है।
जो एलॉय व्हील है वो आपको ब्लैक कलर का देखने को मिलता है और उस पर आपको रेड कलर की स्टिपिंग भी देखने को मिल जाती है, तो काफी खूबसूरत लगता है। वहीं फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको telescopic with anti friction bus suspension देखने को मिलता है, तो सस्पेंशन क्वालिटी को लेकर नो डाउट इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। यहाँ वाइजर पे आप देखेंगे तो आपको डुअल टोनिंग देखने को मिल जाती है, रेड ब्लैक और व्हाइट कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, काफी खूबसूरत लगता है। और जो इसका साइड का वाइजर है वो आपको काफी अट्रैक्टिव डिजाइन में देखने को मिलता है। टैंक पे आपको पल्सर की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है थ्री डी एम्बर्ड क्रोम फिनिश के साथ में। दोनों ही साइड आपको पल्सर की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो आपको 13 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलता है। फ्यूल इंजेक्शन सप्लाई सिस्टम इसमें आपको देखने को मिलता है, कार्बोरेटर देखने को नहीं मिलता है, तो फ्यूल इफिशियंसी आपकी पहले से बेहतर हो जाती है। वहीं साइड में आपको 200 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है जो कि स्टिक रिंग में रखी गई है। इंजन की बात करें तो इसमें आपको 199.5 सीसी का four stroke single cylinder triple spark four valve liquid cooled BS six compliant DTSI engine देखने को मिलता है। जो मैक्स पावर मिलेगी वो आपको 24.5 पीएस की मिलेगी 9750 आरपीएम पे, और जो मैक्स टॉर्क मिलेगा वो आपको 18.7 न्यूटन मीटर का मिलेगा 8000 आरपीएम पे। तो पावर और टॉर्क आपको इसमें काफी बेहतर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इसका परफॉर्मेंस भी आपको काफी बेहतर मिलता है और इंजन को काफी रिफाइंड भी किया गया है, तो आपको स्मूथनेस भी काफी ज्यादा बेहतर देखने को मिलती है। इसके इंजन तक आपको कवरिंग देखने को मिलती है, यानी इंजन काउल भी देखने को मिलता है, जो कि काफी स्पोर्टी लुक भी इसको प्रोवाइड करता है और आपके इंजन को काफी प्रोटेक्ट भी करता है धूल और कीचड़ से, तो ये काफी सही चीज है। सिटिंग कंफर्ट की बात करें तो सिटिंग कंफर्ट आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलती है, तो Rider के लिए सीट आपको काफी बेहतर मिलती है, काफी कंफर्टेबल मिलती है, बट पिलियन Rider के लिए आपको थोड़ी सी कम चौड़ी सीट देखने को मिलती है, तो हो सकता है लॉन्ग दूरी करते टाइम पिलियन Rider को थोड़ा सा तकलीफ हो सकती है। सीट काउल पे आपको आर एस टू हंड्रेड की ब्रांडिंग भी मिल जाती है, जो कि स्टिकरिंग में रखी गई है, और आपको ग्रिप भी देखने को मिल जाता है, जिसे पकड़ के आप अपने बाइक के बैलेंस को भी मेंटेन कर पाते हैं। रियर प्रोफाइल में जो आपको टेल लैंप मिलता है वो भी आपको full LED supported tail lamp देखने को मिलता है, काफी यूनिक डिजाइन में देखने को मिलता है, तो काफी खूबसूरत लगता है। और फ्रंट और रियर के जो इंडिकेटर है वो भी आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलते हैं, तो इसमें जितने भी लाइट आपको देखने को मिलेंगी वो सारी की सारी आपको एलईडी लाइट देखने को मिलती है। रियर सेक्शन में रियर ब्रेक की बात करें तो रियर में आपको 230 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है और इसमें भी आपको एबीएस का सपोर्ट मिलता है, यानी डुअल चैनल एबीएस का सपोर्ट मिलता है, तो ब्रेकिंग को लेकर इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। रियर का जो टायर है वो आपको 130 बाई सेवेंटी का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है, तो टायर भी आपको काफी चौड़ा देखने को मिलता है, तो आपको कॉर्नरिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। और यह है इसका एग्जॉस्ट, जो कि आपको काफी छोटे शेप में देखने को मिलता है, काफी स्टाइलिश लुक में, जो कि इसके साउंड को एक काफी बेहतरीन ट्यूनिंग भी प्रोवाइड करता है। रियर का जो सस्पेंशन है वो आपको Nitrox monoshock absorber with canister देखने को मिलता है, तो सस्पेंशन क्वालिटी को लेके इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। ट्रांसमिशन की बात करें तो छह गियर इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं, तो छठे गियर पे आपको राइडिंग भी काफी स्मूथ देखने को मिलती है। वहीं डायमेंशन की बात करें तो इसकी जो लंबाई है वो आपको 1999 mm, चौड़ाई 765 mm, हाइट 1114 mm, ग्राउंड क्लियरेंस 157 mm, व्हील बेस 1345 mm और कर्व वेट आपको 166 केजी का देखने को मिलता है। तो एक सौ छियासठ केजी की आपको पूरी बाइक देखने को मिल जाती है। तो कैसी लगी ये बाइक और कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी तरफ से एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ, तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत।